Hey guys, welcome to hashtag Singh. तो फाइनली Radheshyam रिलीज़ होने वाली है 11 मार्च यानी कि इस फ्राइडे को। ये मूवी पहले 14 जैन को रिलीज़ होने वाली थी, मगर पैंडेमिक के कारण इसे शिफ्ट होना पड़ा। फाइनली ये इस फ्राइडे रिलीज़ होगी। तो दोस्तों, प्रभास, जिसको हिंदी बेल्ट में बाहुबली के नाम से भी जाना जाता है, उनसे फिर से होप है कि भाई ये कुछ मिरेकुलस करेंगे, क्योंकि मूवी का जो पूरा एक मैग्नम ओपेस वाला एक फीलिंग है, उससे ऐसा ही लगता है कि हो सकता है कि बाहुबली का जो जादू है वो रिक्रिएट हो जाए। मगर प्रभास के ऊपर कॉन्स्टेंटली प्रेशर रहा है जब से उन्होंने बाहुबली की है, स्पेशली बाहुबली 2, जिसने इतिहास रचा है and by far it is the most successful Indian movie. तो दोस्तों, वही चीज़ फिर से बार बार रिक्रिएट एक बंदा कैसे करेगा? ये तो एक ऐसा चमत्कार है जो एक बार होता है in a life time for a star. हाँ, we definitely hope के बार बार ये रिपीट हो, लेकिन हर दूसरी मूवी के साथ रिपीट होना वो थोड़ा मुश्किल है। साहो के साथ ऐसा हुआ था, हालांकि हिंदी बेल्ट में वो अच्छी चली थी, मगर बाहुबली जैसा इम्पैक्ट फिर से क्रिएट करने के लिए मेरे ख्याल से बाहुबली 3 को आना पड़ेगा, ताकि वो एक जो स्टोरी एक जिसकी एंडिंग हुई है बाहुबली 2 से, वो थर्ड से फिर से एक नए रूप से शुरू हो। हालांकि इसकी रिपोर्ट्स है कि शायद आ सकती है, मगर अब हम बात कर रहे हैं Radheshyam की, तो Radheshyam पे वो बाहुबली वाला प्रेशर पड़ा है and that is the reason why Prabhas ने डायरेक्टली अपनी इंटरव्यू में ये कह दिया था एक बहुत ही पॉपुलर न्यूज़पेपर को कि it is not easy कि भाई हमेशा बाहुबली जैसा सक्सेस मिले। Of course Baahubali is a very important movie for him और उसके कारण उन्हें जाना जाता है and he has no problems कि भाई लोग उन्हें बाहुबली से याद रखें, मगर हर मूवी जो है it is not possible कि वो बाहुबली जैसा मैजिक करे, ऑल्दो प्रेशर उतना ही होता है उनके ऊपर, मगर वो चाहते हैं कि भाई खाली एक्शन ओरिएंटेड मूवीज़ छोड़ के वो अलग तरीके का सिनेमा करे, अलग तरीके के रोल्स करे जैसा एक एक्टर चाहता है। तो डेफिनेटली अगर देखा जाए तो प्रभास इस ट्रैक पे तो सही जा रहे हैं एंड फैंस को भी ये समझना चाहिए कि बाहुबली एक अलग मूवी थी। जब बाहुबली रिलीज़ हुई थी तभी किसी को पता नहीं था कि भाई ये इतनी बड़ी ब्लॉकबस्टर बनेगी, लेकिन वो ब्लॉकबस्टर बन गई। पार्ट 1 ने तो अच्छा बिजनेस किया है, लेकिन पार्ट 2 ने जितना गुना ज़्यादा बिजनेस किया वो तो भाई फर्स्ट टाइम विटनेस किया था इंडियन सिनेमा पे। मगर with respect to current movies हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हर मूवी बाहुबली जैसी हो। मगर ये बोलने के बावजूद जो एडवांस बुकिंग Radheshyam की चालू हुई है वो साउथ बेल्ट में बहुत प्रॉमिसिंग रही है एंड स्पेशली विद हैदराबाद जो कि ऑलमोस्ट 80 परसेंट ऑफ द सीट्स उधर बुक हो चुकी हैं ऑनलाइन पहले ही एडवांस में, तो हैदराबाद सिटी ऑलमोस्ट पूरी सोल्ड है। बेंगलुरु में भी अच्छी बुकिंग है और हिंदी बेल्ट अभी फ़िलहाल थोड़ा टाइम लेगी, जैसे मूवी रिलीज़ होगी तभी लोग जो हैं मूवी देखना चालू करेंगे। सैटरडे संडे को मोस्टली पीक पे रहती है कोई भी हिंदी मूवी, तो वो तो भाई सैटरडे संडे हमें वेट करना पड़ेगा। मगर साउथ इंडियन जो रीजनल लैंग्वेजेस है उसमें तो भाई कमाल प्रभास का पहले से ही शुरू हो गया है, तो ये बहुत बड़ी एक हिट हो सकती है कंसिडरिंग अभी थिएटर्स खुल के अभी अच्छा खासा एक महीना हो गया है and now the scare of pandemic has also reduced. लोग मॉल्स में घूमते हैं हर जगह, मतलब मास्क के साथ, ऑफकोर्स प्रिकॉशंस के साथ, लेकिन फ्रीली थोड़ा सा घूमते हैं। लोगों ने कोरोना के साथ में जीना सीख लिया है, तो डेफिनेटली जो इसकी गंगूबाई की अगर कलेक्शंस कुछ अंदाज़ा है तो डेफिनेटली Radheshyam की कलेक्शंस एटलीस्ट ओपनिंग के पहले तीन दिन तो बहुत ह्यूज होने वाले हैं। And let's hope for the best कि भाई ये मूवी जो है कमाल दिखाए। So guys that's all from my side. I hope so आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching guys, देखते रहिए।